स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल खुर्रम व्लॉगर पर। दोस्तों, जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया, मैं दिल्ली से मुंबई की फ़्लाइट ले रहा हूं और आज मेरी flight Chhatrapati Shivaji international airport terminal two पर लैंड होने वाली है और मुंबई में Terminal2 एयरपोर्ट से डोमेस्टिक और इंटरनेशनल दोनों फ़्लाइटें चलती हैं। तो आज इस वीडियो में आपको Terminal2 का पूरा वॉक अराउंड दिखाऊंगा। आपको बताने जा रहा हूँ इसी वीडियो के अंदर कहाँ पर टैक्सी काउंटर अवेलेबल है Terminal2 पर और कहाँ पर आपका बैगेज बेल्ट अवेलेबल है। और दोस्तों, अगर आप मुंबई में पहली बार आ रहे हैं तो देने वाला हूँ कुछ ऐसी टिप्स जो शायद आपको और किसी यूट्यूब चैनल पर नहीं मिलेगी। और दोस्तों, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको और देना चाहूँगा। इस फ्लाइट से मैं ट्रैवल कर रहा था, उसी फ्लाइट में बॉलीवुड एक्ट्रेस नेहा धूपिया भी थी अपने छोटे से किड के साथ। तो फ्लाइट में उनसे हल्का सा कन्वर्सेशन सिर्फ हेलो हाय हुआ और इसी वीडियो में उनका छोटा सा एक ग्लिम्स भी मैं लास्ट में आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, जब हम Terminal2 एयरपोर्ट पर आ जाते हैं तो सभी लोग Arrival हॉल की तरफ जाते हैं जहाँ पर हमारा बैगेज बेल्ट बना हुआ है। बट उससे पहले ही दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पर साइन बोर्ड पर साफ साफ क्लियरली मेंशन है, जो भी लोग Arrival के लिए जा रहे हैं, जिनकी सिर्फ मुंबई तक फ़्लाइट है, उनको बैगेज बेल्ट एरिया में जाना है। बाकी जिनकी फ़्लाइट यहाँ से आगे थी उनको ट्रांसफ़र डेस्क पे जाना है। लेफ्ट हैंड साइड में आपका ट्रांसफ़र डेस्क बना हुआ। दोस्तों, जिन लोगों को मुंबई में जाना है वो सभी लोग अभी Arrival हॉल में आ चुके हैं और यहाँ बनी हुई हैं सारी बैगेज बेल्ट, जिन्हें हम कन्वेयर बेल्ट भी बोलते हैं। यहाँ आपको आपका सामान रिसीव होने वाला है जो भी आपने दिल्ली से चेक इन किया था। तो दोस्तों, फ्लाइट में एयर होस्टेस ने अनाउंस की थी बेल्ट नंबर 13, आप देख सकते हैं ये बेल्ट नंबर 14 है अभी। और जो भी लोग दिल्ली से मुंबई आए हैं अभी उनका बैगेज मिलने वाला है बेल्ट नंबर 13 पर, आप देख सकते हैं काफ़ी रश है। तो दोस्तों, जो भी अनाउंसमेंट फ्लाइट में होती है उसको बड़े ध्यान से आप सुने। एयर होस्टेस बैगेज बेल्ट भी आपकी अनाउंस कर देती है। और अगर आप Arrival हॉल आ जाते हैं और आपको कोई भी कंफ्यूजन है बैगेज बेल्ट को लेके, तो आप वहाँ पर इंफॉर्मेशन डेस्क में या फिर जो डिस्प्ले लगे हुए होते हैं स्क्रीन, उस पर अपने फ़्लाइट नंबर के आगे अपना बैगेज बेल्ट जान सकते हैं। कई बार हो सिचुएशन होता है कि आप फ़्लाइट से आए और आपको बैगेज बेल्ट बताया गया, बट आपके Arrival हॉल पहुंचने से पहले आपका बैगेज बेल्ट चेंज हो गया, तो उसमें आपको ये परेशानी होगी कि अगर आप किसी गलत बेल्ट पर खड़े हुए हैं 30 से 40 मिनट्स और पता चलता है कि आपका बैग किसी और अदर बेल्ट पर चल रहा है और 30-40 मिनट से आपका वेट कर रहा है, तो आपका काफ़ी टाइम वेस्ट हो जाता है। तो आप Arrival हॉल में आके फटाफट अपना कन्वेयर बेल्ट दोबारा से इंफॉर्मेशन डेस्क से या फिर डिस्प्ले पर चेक कर लें, ताकि आप अपना टाइम वेस्ट होने से बचा सकें। इंडिया के अंदर टर्मिनल 3 जो है सबसे बड़ा एयरपोर्ट है, उसके बाद ये Terminal2 एयरपोर्ट बना है मुंबई में। और आप देख सकते हैं बड़ा ही प्यारा इंटीरियर है और बहुत ही खूबसूरत एयरपोर्ट है Terminal2 भी। हालांकि टर्मिनल 3 के बराबर बड़ा नहीं है जो दिल्ली में बना है। अभी सभी लोगों ने बैगेज कलेक्ट कर लिए हैं और मेरा कोई बैगेज नहीं था, बट मेरा मकसद था आप सबको बताना कहाँ पर बैगेज बेल्ट है। तो अभी हम एग्जिट करने जा रहे हैं एयरपोर्ट, लेकिन दोस्तों एग्जिट करने से पहले आप देख सकते हैं अगर आपको थोड़ा वेट करना है, कोई आपको रिसीव करने आना है या आपकी कोई और प्लानिंग है तो आप यहाँ पे वेट भी कर सकते हैं। काफ़ी सारे आउटलेट बने हुए हैं अराइवल में Terminal-2 के मुंबई के अंदर। और दोस्तों अगर आपको कैब वगैरह बुक करनी है काउंटर पर जाकर तो यहाँ ओला, उबर और मेरू टैक्सी के काउंटर आपको मिल जाने वाले हैं। प्रीपेड टैक्सी का भी आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है। तो दोस्तों ये सारे काउंटर हैं, यहाँ से आप बुक कर सकते हैं और ऐप के थ्रू भी आप बुक कर सकते हैं ओला, उबर। ये यहाँ का एग्जिट है, सी एंट्री। जैसे ही हम बाहर आते हैं, बाहर का नज़ारा कुछ ऐसा है और सामने ही एक मल्टी स्टोरे पार्किंग बनी हुई है और यहाँ से ही आप डिपार्चर में भी जा सकते हैं लिफ्ट लेके। अभी हम अराइवल में हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो मैंने आपको बताया था कि अगर आपको मुंबई में ट्रैवल करना है तो मैं एक ऐप आपको दिखा देता हूँ। सबसे बेस्ट रहता है कि आप एयरपोर्ट से थोड़ा बाहर आके एक यहाँ से जो बस चलती है वो बस आप लें अंधेरी के लिए, बाहर से आपको मिल जाएगी, एयरपोर्ट से आप किसी से भी पूछ सकते हैं। उसका किराया सिर्फ अंधेरी रेलवे स्टेशन तक सिक्स रुपीज़ है, जिससे मैं भी गया था और बाद में मैंने मुंबई लोकल के मज़े लिए। तो अगर आप अकेले हैं तो आप इस मुंबई लोकल को ज़रूर कंसीडर करें ट्रैवल करने के लिए, क्योंकि मुंबई लोकल अगर आप अकेले हैं तो आप बहुत ही कन्वीनियंट और बहुत ही रीज़नेबल आपको पड़ेगा। थोड़ा सा रश होता है। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया था कि मेरी फ़्लाइट में मिस नेहा धूपिया थी जो बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं। आप देख सकते हैं वाइट कलर के कपड़ों में वो अभी अपने ड्राइवर के साथ टैक्सी में बैठने जा रही हैं। मैंने उनको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं किया क्योंकि वो अपने किड के साथ थी। तो दोस्तों मैंने जाके मुंबई लोकल में भी सफ़र किया। आप देख सकते हैं मुंबई लोकल है, थोड़ा सा रश मिलता है बट आप अकेले हैं तो बहुत ही कन्वीनियंट है। और दोस्तों इसमें मैं आपको बताने जा रहा हूँ, अगर आप मुंबई लोकल से ट्रैवल करना चाहते हैं तो आप स्टेशन पे जाके यूपीआई के थ्रू कियोस्क मशीन से फटाफट अपना टिकट निकाल सकते हैं, क्योंकि टिकट काउंटर पर अगर आप ऑफलाइन टिकट लेने जाएंगे टिकट काउंटर पर तो काफ़ी लंबी लाइन होती है। जगह जगह कियोस्क लगी हुई है, यूपीआई यूज़ करके आप अपना टिकट निकाल सकते हैं। सिर्फ दस रुपये में मैं अंधेरी से भयंदर गया और वापस भी दस रुपये में भयंदर से अंधेरी आया और फिर वहाँ से मैंने फ़्लाइट दोबारा से पकड़ी दिल्ली आने के लिए। मुझे भयंदर में कुछ काम था, भयंदर वेस्ट के अंदर, तो काफ़ी अच्छा है ट्रैवल करने के लिए। आप मुंबई लोकल का ज़रूर मज़ा लें। और दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूँ Terminal-2 का डिपार्चर।